दोस्तों ipl को दुनिया की सबसे लोकप्रिय टी ट्वेंटी क्रिकेट लीग कहा जाता है। देश विदेश के दिग्गज खिलाड़ी ipl में खेलते हैं। कई ऐसे खिलाड़ी हैं जो दुनिया की अन्य क्रिकेट लीग में शिरकत नहीं करते, लेकिन ipl में खेलने के लिए उत्सुक रहते हैं। बड़ी राशि के अलावा सुविधाएं और सम्मान भी ipl में मिलता है। दर्शकों का प्यार भी ipl के जरिए खिलाड़ियों को मिलता है। भारतीय टीम के कई दिग्गज खिलाड़ी ipl में खासे सफल रहे। इन सब ने अपनी धाकड़ बल्लेबाजी से विपक्षी गेंदबाजों का जीना हराम किया है। भारतीय दर्शक अपने देश के बल्लेबाजों को खेलते हुए देखना ज्यादा पसंद करते हैं। इन सब के बीच कुछ दिग्गज खिलाड़ी ऐसे भी रहे जो ipl में नहीं चले। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो में आज हम आपको पांच ऐसे ही दिग्गज भारतीय बल्लेबाजों के बारे में बताएंगे जो ipl में पूरी तरह से असफल रहे। दोस्तों अगर आप ipl में बिना किसी डर के फैंटेसी क्रिकेट में टीम बनाकर लाखों रुपए जीतना चाहते हैं तो फिर winzo को डाउनलोड कीजिए, क्योंकि यहाँ पर आपको फैंटेसी एक्सपर्ट्स के साथ टीम बनाने का मौका मिलेगा, जिससे आपके जीतने के चांस ज़्यादा और हारने के चांस कम हो जाते हैं। आज चेन्नई वर्सेस हैदराबाद और rcb वर्सेस मुंबई के बीच होने वाले मैचों में अपनी टीम बनाओ और लाखों रुपए जीतो। आपको किसी चीज़ की टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। डिस्क्रिप्शन के लिंक से ऐप को डाउनलोड करो और पाएं अभी पचास रुपए का कैश बोनस और जीता हुआ पैसा तुरंत पेटीएम या फिर यू पी आई से आपके बैंक में ट्रांसफर कर दिया जाएगा। सौरव गांगुली। भारतीय टीम को बदलाव के दौर से तगड़ी टीम बनाने वाले सौरव गांगुली किसी परिचय के मोहताज नहीं, लेकिन ipl में उनका करियर ज़्यादा सफल नहीं रहा। उन्होंने ipl में कुल उनसठ मैच खेले और तेरह सौ उनचास रन बनाए। गांगुली का बल्लेबाजी स्ट्राइक रेट एक सौ छह का रहा। ये प्रदर्शन दादा के नाम के अनुरूप जबरदस्त नहीं कहा जा सकता। ipl में वे सफल नहीं रहे। वसीम जाफर। घरेलू क्रिकेट में भारत के सबसे धाकड़ खिलाड़ी वसीम जाफर भी ipl में अपने बल्ले का कमाल नहीं दिखा पाए। जाफर ने अपने ipl करियर में महज आठ मैचों में एक सौ तीस रन बनाए। टेस्ट क्रिकेट में भारत के लिए दोहरा शतक जड़ने वाले वसीम जाफर का करियर ipl में और आगे जाना चाहिए था, लेकिन उनकी धीमी बल्लेबाजी ने इस पर ब्रेक लगा दिया। चेतेश्वर पुजारा। भारतीय क्रिकेट की नई दीवार चेतेश्वर पुजारा को भी ipl में ज्यादा मैच खेलने का मौका नहीं मिला। तीस ipl मैचों में पुजारा के नाम तीन सौ नब्बे रन दर्ज हैं। विश्व के सर्वश्रेष्ठ टेस्ट बल्लेबाजों में गिने जाने वाले पुजारा को टी ट्वेंटी रास नहीं आया। ipl में उनसे बेहतर प्रदर्शन की उम्मीद थी, लेकिन बाद में उन्हें नीलामी में खरीदने वाला कोई नहीं मिला। वी वी एस लक्ष्मण। भारतीय क्रिकेट के साथ साथ विश्व में वेरी वेरी स्पेशल के नाम से फेमस लक्ष्मण ने भले ही विरोधियों को अपनी बल्लेबाजी की कला से मात दी हो, लेकिन फटाफट क्रिकेट में लक्ष्मण फेल हुए। बीस ipl मुकाबलों में उन्होंने पंद्रह पॉइंट छियासठ की औसत से दो सौ बयासी रन बनाए।
Mohammad Kaif. NatWest series दो हज़ार दो की जीत के नायक मोहम्मद कैफ ने टीम इंडिया के लिए काफ़ी क्रिकेट खेली। जब कैफ को ipl में मौका मिला था तब उनके फैंस को लगा था कि वो अपनी फील्डिंग और बल्लेबाजी से अच्छा खेल दिखाएंगे, लेकिन कैफ का बल्ला नहीं चला। कैफ ने ipl के खेले उनतीस मुकाबलों में चौदह पॉइंट अड़तीस की औसत से सिर्फ दो सौ उनसठ रन ही बनाए और ipl में असफल करियर के साथ विदा हुए।